हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 18 दिसंबर 2020 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या आप सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पे लिखकर भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दिल्ली और आसपास के एरियाज़ में जो फार्मर प्रोटेस्ट है उसमें कुछ न्यू अपडेशन है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट एक नया इसमें कह सकते हैं एंगल देखने को मिलेगा सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। तो सुप्रीम कोर्ट ने कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स यहाँ पर यूज़ करें, उनके बारे में हम एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर बताया गया farmers have constitutional right to continue protest, यानी फार्मर्स को पहली बात कंटिन्यू राइट होगा प्रोटेस्ट करने का, वो जो है विरोध प्रदर्शन कर सकते हैं, ये उनको संवैधानिक राइट है, राइट। इसके अलावा अगर आप देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें और बताई उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने। सबसे पहले उन्होंने कहा कि हम ये क्लेरिफाई कर देना चाहते हैं कि प्रोटेस्ट जो है एक फंडामेंटल राइट का पार्ट है और इसमें दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है। पहली बात, जब तक कि ये कोई वॉयलेंट ना हो, यानी इसमें कोई वॉयलेंस नहीं होना चाहिए, डैमेज ऑफ लाइफ नहीं होना चाहिए सिटीजन्स का, प्रॉपर्टीज़ का, तब तक ये जो है कहीं ना कहीं एक तरीके से और पीसफुल प्रोटेस्ट ये है और इसको कंटिन्यू कर किया जा सकता है। अल्टरनेटली सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि भाई दो चीज़ें उन्होंने सजेशन दिया एक तरीके से कि एक कमेटी फ्रेम कर सकते हैं कि आप कितने भी टाइम तक बैठे रहे, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको अल्टरनेटली, अल्टरनेटली जो है वो एंगेजमेंट तो करनी पड़ेगी, बातचीत एक दूसरे से करनी पड़ेगी, तभी रेजोल्यूशन निकलेगा। यानी उन्होंने एक तरीके से सजेशन दी कि आप कमेटी बनाइए, कुछ भी करिए, एक दूसरे से बात करिए, रेजोल्यूशंस पर काम करिए, ताकि अ, लोगों को भी ज़्यादा प्रॉब्लम्स ना हो, जो एक मतलब दिल्ली में आने वाले लोग हैं या दूसरे लोग हैं, ठीक है। तो एक रेजोल्यूशंस पर काम किया जा सकता है और आपका जो ये प्रोटेस्ट का राइट है ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, इसमें हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में कई सारे इश्यूज़ हैं और इश्यूज़ में से रिसेंटली इश्यूज़ जो है थ्री आईपीएस ऑफिसर को डेपुटेशन पर भेजने को लेकर, तो यहाँ पर एक जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट की जो पॉलिटिकल पार्टी है उनके प्रेसिडेंट वहाँ पर गए, उन पर वायलेंट अटैक हुआ और एक लिंक किया गया चीज़ों को, उन चीज़ों को हम छोड़ देते हैं। यहाँ पर सवाल ये उठता है कि क्या सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट के पास इतनी अथॉरिटीज़ है कि वो सेंट्रल गवर्नमेंट, क्योंकि जो आईपीएस और ias ऑफिसर्स होते हैं वो एक तरीके से इमीडिएटली ये कह सकते हैं कि ओवरऑल उन पे कंट्रोल सेंट्रल गवर्नमेंट का ही होता है, तो उनको वो डेपुटेशन पर बुला सकते हैं इमरजेंसी प्रोविजंस के अंडर। तो अगर स्टेट गवर्नमेंट मना कर रहा है तो ये एक तरीके से क्लैशेज हो सकता है, कॉन्स्टिट्यूशनल क्लैशेज भी हो सकता है, लॉज से रिलेटेड क्लैशेज भी हो सकता है। तो आने वाले टाइम में पता चलेगा। और प्रेसिडेंशियल इलेक्शन, प्रेसिडेंशियल जो आप इसमें शासन बोल सकते हैं, राष्ट्रपति शासन की जो बात करते हैं वो लगाया जा सकता है, प्रोविजंस किए जा सकते हैं 356 के अंदर। और वो एक अलग इश्यूज हो सकता है, क्योंकि आने वाले कुछ दिनों में वहाँ पर इलेक्शंस भी होने वाला, तो कनेक्टिविटी करेंगे पॉलिटिकल, उन चीज़ों को हम यहाँ पर क्विट करेंगे, इनके बारे में डिस्कस नहीं करेंगे। उसके बाद बात करेंगे भारत और बांग्लादेश के रिलेशंस को लेकर। यहाँ पर बात की गई है कि भारत और बांग्लादेश दोनों स्ट्रेंथन करने के बारे में काम करेंगे एक दूसरे के रिलेशंस को। कई सारे एरियाज में प्रायोरिटीज़ के ऊपर बात की गई है। बांग्लादेश इंपॉर्टेंट कंट्री है हमारे लिए, क्योंकि एक नेबर कंट्री इसके लिए को लेकर भी। तो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि नेबरहुड फर्स्ट की हमारी पॉलिसी रहेगी। इनोग्रेशंस किया उन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स को, जिसमें चिलाहाती जो बांग्लादेश के अंदर और हल्दीबाड़ी जो वेस्ट बंगाल के अंदर, उसमें रेल लिंक को, ऐसा ये पांचवा जो है प्रोजेक्ट होने वाला है। इनके अलावा क्योंकि 1971 के वार में भारत की फोर्सेस ने, भारत की आर्मी ने, भारत की जो DEFENCE फोर्सेज है या मिलिट्री स्टाफ्स हैं, उन्होंने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। इनके अलावा बांग्लादेश में काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान, उनके बारे में उन्होंने एक तरीके से ट्रिब्यूट किया और कहा कि 2021 के अंदर उनके ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री जो है वो बायोपिक बनाई जाएगी। इनके अलावा सात आठ एग्रीमेंट हुए हैं, उनके बारे में हम ब्रीफ में देखेंगे ताकि आपको कनेक्टिविटी से बनी रहे। तो यहाँ पर बोला गया कि इस इसी में जो आगे सेकंड पार्ट में दिया गया है कि भारत और बांग्लादेश के बीच में सेवन एग्रीमेंट्स हुए। आप इन सेवन एग्रीमेंट्स को पढ़ भी सकते हैं, नहीं भी पढ़ सकते, एक जस्ट ऑब्जर्वेशन आपकी होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हाइड्रोकार्बन के बारे में बात की गई, हाई इंपैक्ट कम्युनिटी के बारे में बात की गई, डेवलपमेंट प्रोजेक्ट की बात की गई, एलिफेंट कंजर्वेशन की बात करेगी, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, एग्रीकल्चर और terms ऑफ रेफरेंस जो है इंडिया बांग्लादेश सीईओ फॉर्म, इन सब चीज़ों पर जो है बात करेगी इस डिस्कशन के अंदर। ये वर्चुअल समिट हुई, यानी ये दोनों पक्ष जो है जिसमें हमारे प्राइम मिनिस्टर और उनके प्राइम मिनिस्टर नहीं आए, सीधा ऑनलाइन उन्होंने ये वर्चुअल समिट आप इसको बोल सकते हैं, राइट। इसके अलावा पेज नंबर फोर पे है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने कहा कि दिल्ली जो है वो हैप्पी नहीं है किस चीज़ से, सेंट्रल का जो प्लान है, पैनल है एयर पोल्यूशन को कम करने के लिए। देखिए एयर पोल्यूशन दिल्ली और आसपास के एरियाज़ में, एनसीआर रीजन में काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम है। तो एयर क्वालिटी मैनेजमेंट जो को लेकर जो कमेटी बनाई गई या उसके जो एक तरीके से chief justice of India Sharad Bobde का जो रिमार्क है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एक मैसेजिंग है सेंट्रल गवर्नमेंट को, को लेकर। इनके अलावा उन्होंने कहा कि आ, कई सारी चीज़ें आप देखेंगे यहाँ पर दिल्ली में लगातार जो एयर क्वालिटी है वो लगातार डिक्रीज हुई। इसको लेकर कई सारे मेजरमेंट आप देखेंगे, मॉनिटरिंग सिस्टम जो है जैसे continuous ambient air quality monitoring system हो या national ambient air quality standards हो, इनको आप ज़रूर एक दो बार रिवाइज करते रहिए ताकि ये जो है ये एग्जाम में आने की पॉसिबिलिटी रहती है, कौन कौन से पॉल्यूटेंट इसके अंदर इंक्लूड किए जाते हैं एयर पोल्यूशन के अंदर। इनके अलावा दिल्ली में जो सबसे बड़ा रीजन्स है पी एम टू पॉइंट फाइव है और P M ten. P M two point five का मतलब क्या होता है, पर्टिकुलर मैटर या धूल के छोटे छोटे जो कण होते हैं वो एक बड़ा रीजन है एयर पोल्यूशन के पीछे। और यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर कई सारी चीज़ें बताई गई कि कई सारे स्टेप जो है उसमें उठाए गए हैं किस चीज़ को काउंटर करने के लिए। ये है आप स्टबल बर्निंग या जो एग्रीकल्चर वेस्ट है उसको जलाने को लेकर हो, इंडस्ट्रियल एमिशंस को लेकर हो, रोड डस्ट व्हीकलर पोल्यूशन हो, कंस्ट्रक्शंस हो, एक्टिविटीज़ हो, बायोमास का बर्निंग्स हो या अदर मेजर सोर्सेज जो एयर पोल्यूशन की है, ठीक है। इनके अलावा हरियाणा, पंजाब, यूपी, राजस्थान इस वाला जो एरियाज़ है इसमें अगर कोई स्टबल बर्निंग करता है उसके खिलाफ जो है वो एक्शंस लिए जा सकते हैं। लेकिन किसान अपने वेस्ट को या एग्रीकल्चर वेस्ट जो होते हैं या फसल निकालने के बाद जो वहाँ पर वेस्ट बच जाते हैं उसको जलाता क्यों है, हमने इसके बारे में डिस्कस किया था कि आ, किसान के पास समय नहीं होता अगली फसल को उगाई करने के लिए, उसकी बिजाई करने के लिए, तो उस उसके लिए समय ना होना और उसके पास अल्टरनेट सॉल्यूशन नहीं है इसका, तो इसलिए आप सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाइए। कोई भी अपनी फसल ऐसे मतलब वेस्ट को जलाना पसंद नहीं करता, ठीक है। तो वो चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद यहाँ पर पेज नंबर टेन पे इसरो ने एक सैटेलाइट मिशन जो है लॉन्च करा है कम्युनिकेशंस को लेकर। और यहाँ पर क्योंकि मैं कई बार ये बोल चुका हूँ कि टेक्नोलॉजी, इकोनॉमी और एनवायरनमेंट, ये तीन टॉपिक ऐसे होने वाले हैं जो प्री में बम्पर क्वेश्चन लेकर आएंगे। और क्योंकि यहाँ पर मैं एक लिमिट तक ही बता पाऊँगा, आपको काम करना पड़ेगा, आपको अपने लेवल पर इस इस सेक्शन में काम करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल ये सैटेलाइट जो है पी एस एल वी है, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है, आपको G S L V, P S L V इनके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए। रैमजेट, स्क्रैमजेट इस तरह के इंजन्स के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। आपको यहाँ पर जैसे डिफरेंट, यहाँ पर एक बैंड के बारे में भी डिस्कस किया गया, सी बैंड है, यहाँ पर के यू बैंड, इस तरह के बैंड्स होते हैं। मैक होती है कि एयर एयर के मुकाबले में उसकी स्पीड क्या है, उनके बारे में आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। और ये जो सैटेलाइट है ये किस पर्पज़ के लिए लॉन्च किया गया, फॉर एग्जांपल ये सी एम एस जीरो वन है, ये कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, ये ध्यान रखना फोर्टी टू कम्युनिकेशन सैटेलाइट होगा। और इसको भेजा गया P S L V C fifty, ये इसको फ्लाइट का या आप कह सकते हैं स्पेस का, स्पेस मिशन का नाम दिया गया इसका P S L V C fifty. कई बार जो UPSC में तो शायद ना आए, लेकिन दूसरे एग्जामिनेशंस में पूछ लेते हैं कि P S L V C C fifty है, UPSC में पूछा जा सकता है P S L C fifty जो है किसको रिलेटेड है, ठीक है। तो ये जियो सिंक्रोनाइज ट्रांसफर ट्रांसफर ऑर्बिट, अलग अलग ऑर्बिट आपको देखने को मिलेगी, नियर अर्थ ऑर्बिट है, जियो सिंक्रोनाइज है, या अलग अलग तरह के ऑर्बिट्स है। ये डिस्टेंस टू डिस्टेंस मैटर मैटर करती है कितनी डिस्टेंस पे जा रहा है, ठीक है। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है G S L V, G S L V की डिस्टेंस ये इंपॉर्टेंट होने वाली है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर लिखा गया कि ये सी बैंड फ्रिक्वेंसी पर काम करेगा और इसमें जो स्पेक्ट्रम जो है वो कवरेज करेंगे इंडियन मेनलैंड को और अंडमान और निकोबार और लक्षद्वीप, इन सब को। इनके अलावा क्योंकि ये सैटेलाइट एक इम्पॉर्टेंट होगा और जो आने वाले टाइम में जो मिशंस होंगे या आप देखेंगे प्राइवेट सेक्टर का भी इसमें इन्वेस्टमेंट होगा या प्राइवेट सेक्टर्स के थ्रू, जैसे P S L V C fifty one जो हम लॉन्च करेंगे ये कंट्री का पहला प्राइवेट सेक्टर सैटेलाइट होगा और जो कि हमारे स्पेस रिफॉर्म प्रोग्राम जो अनाउंस किए गए थे इंडियन गवर्नमेंट द्वारा उसके तहत लॉन्च किया जाएगा। इसका नाम होगा Anand P S L V C fifty one के अंदर और ये पहला ऐसा सैटेलाइट होगा इंडिया का जो प्राइवेटली जो यूज़ किया जाएगा। इनके अलावा दो छोटे छोटे सैटेलाइट, सतीश सेट है, स्पेस किड्स है, स्पेस किड्स इंडिया द्वारा, और इसके अलावा यूनिटी सेट जो है ये बनाया गया है यूनिवर्सिटीज़ के बच्चों के द्वारा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गए। और स्पेस एरिया के अंदर, स्पेस एरा के अंदर एक इम्पॉर्टेंट इम्प्रूवमेंट का ये यहाँ पर आप, यहाँ पर आपको चीज़ें देखने को मिलेगी। इसके अलावा आप यहाँ पर देखेंगे इंडिया की रिकवरी रेट जो है लगातार इंप्रूव हो रही है। कोविड नाइन्टीन के अगर आप केसेस को ट्रेस करेंगे उसमें लगातार इंप्रूवमेंट है, तो वो बेसिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पर है। तो इसके अलावा यहाँ पर पर्टिकुलर ऐसी कुछ नहीं है। इसके बाद वर्ल्ड वाले सेक्शन में दो तीन इन्फॉर्मेशन। पहली वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है उसकी टीम जाएंगी चाइना में, वुहान में, वहाँ पर उसके ओरिजिन्स हैं या नहीं है कोविड नाइन्टीन के, उसको एनालिसिस करेगी। ठीक है, तो एक टीम यहाँ पर भेजी जाएगी, उस मार्केट पर फोकस किया जाएगा जहाँ पर एलिगेशन लगते हैं कि ये कहीं ना कहीं चीज़ें होंगी। इसके अलावा दो इंपॉर्टेंट और न्यूज़ है इसी पेज में। पहली बात जो व्लादिमीर पुतिन उन्होंने कहा कि वो जो बाइडन के साथ रिलेशंस को जो एस्टेब्लिशमेंट करने पर काम करेंगे। हालांकि जो बाइडन ने जितने भी पॉलिटि-, अपने पॉलिटिकल कैंपेन हुए हैं उसमें ये कहा कि भाई हम इस तरह के उनके खिलाफ, रशिया के खिलाफ टफर स्टेप ले सकते हैं। इनके अलावा क्योंकि मिस्टर पुतिन जो है 2036 तक, 2036 तक प्रेसिडेंट बन सकते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल उन्होंने रिफॉर्म किया। और जो जो बाइडन है उनको एक तरीके से ऑटोक्रेट की तरह ये बोलते हैं कि ये एक तरीके से तानाशाह जैसे शासन करते हैं और इनके ऑपोजिट में कुछ भी नहीं है, इसलिए ये वन साइडेड रूल कर रहे हैं। इसके अलावा टर्की ने कहा कि भाई हम रशिया से जो S four hundred missile system वो नहीं लेंगे, सॉरी लेंगे, मतलब उसको हर हालत में स्टेप बैक नहीं करेंगे। इसके बारे में एक इंपॉर्टेंट एडिटोरियल दिया गया है, उसको हम अच्छे से पढ़ेंगे क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट एडिटोरियल डिटेल से इन्होंने एनालिसिस किया है। इन सब के अलावा छोटी छोटी न्यूज़ है। फॉर एग्जांपल अलीबाबा एक चाइनीज़ ग्रुप है, उन्होंने ये कहा कि एक अपली-, ऐसी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर डेवलप किया है जो उइगर्स कम्युनिटी को जो एनालिसिस कर सकता है, उनको आइडेंटिफाई कर सकता है, और इस तरह के सॉफ्टवेयर बनाना आप देखेंगे कितना खतरनाक हो सकता है उस कम्युनिटी के लिए, उस ग्रुप के लिए जो पहले से ही, अ, जो है वो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस फेस कर रही है। ठीक है, तो ये डेवलप करना कितना सही है कितना गलत है ये आने वाले टाइम में हमें पता चलेगा। इसके बाद बिजनेस सेक्शन में एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, वो इन्फॉर्मेशन क्या है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्लान कर रही है कि 60 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया जाएगा गैस इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर, और इसके थ्रू जो है गैस का शेयर जो है 6% से 15% तक इंक्रीज करना है 2030 के अंदर। काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। और इसके अंदर इन्होंने कहा कि एक तो सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशंस को लेकर हो, पाइपलाइंस को लेकर हो, और एलएनजी टर्मिनल्स बनाए जा सकते हैं। ठीक है, और एल एल एन जी टर्मिनल्स जो है ये एल, एल, एल एन जी जो है गैस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, खासकर इसको ट्रांसपोर्ट फ्यूल, ट्रांसपोर्टेशन फ्यूल के रूप में यूज़ किया जा सकता है। लॉन्ग होल ट्रकिंग उसकी होती है। और इन सब के अलावा, अ, यहाँ पर हमें बताया गया कि जो पेट्रोलियम रिजर्व है जिसकी कैपेसिटी 5.33 मिलियन टन्स है, ये कंस्ट्रक्ट किए गए हैं विशाखापट्टनम, बेंगलुरु और पादूर के अंदर। इनके अलावा, अ, चांदी कोल और पादूर के अंदर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू जो है ये डेवलप किए जा रहे हैं। तो पेट्रोलियम रिजर्व के बारे में एक पहले भी न्यूज़ आई थी, तो इस तरह के रिजर्व बनाए जाते हैं कि इमरजेंसी सिचुएशंस में हमारे पास फ्यूल्स की कमी ना हो। आप लोगों से एक सवाल है सिंपल सा कि लिक्विफाइड नेचुरल जो गैस यहाँ पर ये वर्ड यूज़ किया गया है, इसके अंदर मेजर गैस कौन सी होती है वो आपको नीचे कमेंट करना है। अगर आंसर ना मिले तो गूगल कर लेना, लेकिन कोशिश करिए कि आंसर जो उसमें कमेंट करें।
इसके बाद एडिटोरियल में दो तीन एडिटोरियल ऐसे जो नए होंगे, यूनिक होंगे, वो कवर करेंगे। पहला है सेकलेस एंड टाइज, ये बेसिकली इंडिया एंड यूके के रिलेशनशिप के बारे में है। काफ़ी अच्छे से इन्होंने एनालिसिस किया कि कैसे दोनों के रिलेशन जो है वो एक, एक दूसरे को कहीं ना कहीं डोमिनेट न करे और एक दूसरे के साथ स्ट्रेंथन ज़रूर करे लेकिन डोमिनेट न करे। तो रिसेंटली कई सारी चीज़ें हुई। पहली बात, यूनाइटेड किंगडम का ब्रेग्जिट के थ्रू एग्जिट होना यूरोपियन यूनियन से, और इनके अलावा बोरिस जॉनसन गवर्नमेंट का जो है वो अपने आ, उनकी जो एक तरीके से उनका एक टाई अप बनाने के बारे में, जैसे रिसेंटली ब्रिटिश के फॉरेन सेक्रेटरी जो है डोमिनिक राब या फॉरेन मिनिस्टर आप कह सकते हैं, वो दिल्ली की विजिट पे आए। उन्होंने यूके और इंडिया के रिलेशनशिप के बारे में एनालिसिस किया। भारत भारत में जो रिपब्लिक डे का सेलिब्रेशन होगा अगले साल 2021 में, उनको एज ए चीफ गेस्ट जो बोरिस जॉनसन जो होंगे एज ए चीफ गेस्ट होंगे। इनके अलावा हमारे प्राइम मिनिस्टर को उन्होंने इनवाइट किया जी सेवन की समिट को लेकर। इससे पहले फ्रेंच के प्रेसिडेंट जो है एमनुअल मैक्रोन, उन्होंने भी इनवाइट किया था किसको, भारत के प्राइम मिनिस्टर को जी सेवन समिट के लिए। जी सेवन में डेवलप्ड नेशंस का एक ग्रुप है जिनमें सेवन कंट्रीज इंक्लूड की जाती है, जैसे यूएस है, जापान, जर्मनी, इटली, इस तरह के इसकी सेवन कंट्रीज इसके अंदर इंक्लूड होती है, ठीक है। इनके अलावा क्लाइमेट चेंज सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स होने वाली United Nation Framework Convention on Climate Change next year होगी ग्लासगो के अंदर, ठीक है, उसमें भी इन्वाइट किया गया। इनके अलावा क्योंकि कोविड नाइन्टीन के बाद और ब्रेग्जिट का जो प्रोसेस पूरा चल रहा है उन सब के बीच में ये पहली विजिट होने वाली है कोविड नाइन्टीन के बाद कोई हेड ऑफ गवर्नमेंट इंडिया के अंदर आएगा। इनके अलावा यहाँ पर टेन ईयर का रोड मैप के बारे में बात किया गया। उन्होंने डिस्कशन किया external affair minister S Jaishankar से और हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब से कि 2004 के बाद इंडिया और यूके में स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप को कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप में कन्वर्ट किया जाए। इनके अलावा मिलिट्री टाइज पर, कोऑपरेशंस पर, इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी पर, counter terrorism fight fighting climate change, इन सारे इश्यूज पर जो दोनों ने uh, जो है बातचीत करी। यूरोपियन यूनियन से ब्रिटेन जो बाहर निकलेगा या एक तरीके से एग्जिट करेगा, उन सब के बीच में लगभग बीस ट्रेड डील्स से ट्रेड डील्स करने वाला है, जिसमें यूएस है, जापान है, वियतनाम है, इन सब से जो डिस्कशन करेगा। इनके अलावा मिस्टर जॉनसन जो है उन्होंने अनाउंस किया था कि एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो जो भारत की विजिट पर आएंगे। और फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का मतलब सिंपल सा ये है कि ऐसा नहीं कि सब कुछ फ्री हो जाएगा, आना जाना नहीं। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में जो मेजर चीज़ें होती है कि एक दूसरे के कंट्री में जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट होगा उसमें टैरिफ्स को थोड़ा सा रैशनलाइज कर दिया जाएगा, आपको सिंपल टैरिफ जो पे करने पड़ेंगे। इनके अलावा क्योंकि कोविड नाइन्टीन में दोनों कंट्रीज एक दूसरे से कोऑपरेट कर रही है, कोऑपरेट कैसे, जैसे सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो है ऑक्सफोर्ड और एस्ट्राजेनेका की जो वैक्सीन है कोविशील्ड भारत में, उसको डेवलप करने में मदद कर रहा है, एक दूसरे से पार्टनर के रूप में काम कर रहे हैं। और क्योंकि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के पास फैसिलिटीज़ है, कैपेबिलिटीज़ है कि वो बड़ी संख्या में वैक्सीन को प्रोड्यूस कर सकती है, सस्ते रेट पर अवेलेबल करवा सकती है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये होने वाला है। इसके बाद यहाँ पर बताया गया कि पिछले पाँच साल में ब्रिटेन जो है ब्रेग्जिट का वहाँ पर प्रोसेस चल रहा है, उन सब के बीच में भारत और इंग्लैंड के रिलेशंस बहुत अच्छे भी नहीं रह रहे हैं, बहुत ख़राब भी नहीं रहे हैं, कुछ कंसर्न्स हैं। कंसर्न्स कैसे हैं? पहली बात तो वीज़ाज को लेकर कंसर्न है दोनों कंट्रीज़ के बीच में। दूसरा कंसर्ट है जो फिगेटिव इंडियन बिजनेसमैन है, यानी जो भगोड़े हैं, फॉर एग्जांपल विजय माल्या का आप यहाँ कोट कर सकते हैं, ये लोग वहाँ जाते हैं और उसके बाद उनको वापस लाना भारत में ये चैलेंजिंग है। इनके अलावा हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर की तरफ से एक तरीके से इस पर शार्पली रिस्पॉन्ड किया गया कि इंडियन हाई कमिश्नर के बाहर लंदन में जो आर्टिकल 370 है हटाया गया जम्मू एंड कश्मीर से। इसके अलावा सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लेकर हो और रिसेंटली जो है फार्मर्स को लेकर जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं वो भारत ने अपने कंसर्न्स बताए। लेकिन वहाँ के जो फॉरेन मिनिस्टर उन्होंने कहा कि ये जो हो सकता है कि आपके पॉलिटिक्स से रिलेटेड हो, लेकिन भारत जो इंग्लैंड में भी बड़ी संख्या में इंडियन डायस्पोरा रहता है, तो ये उनकी पॉलिटिकल इश्यूज़ का भी पार्ट है, तो हम बिल्कुल उनको मना नहीं कर सकते कि आप नहीं कर सकते या इसको रिस्ट्रिक्ट रिस्ट्रिक्ट नहीं कर सकते, हमारे कंट्री का वो प्रोसीजर नहीं है। हालांकि अगर आप किसी भी कंट्री को देखेंगे, चाहे इंग्लैंड हो या कोई भी कंट्री हो, जिन जिनके साथ भी भारत के अच्छे रिलेशन हो, किसी भी कंट्री के साथ अच्छे रिलेशन हो, कुछ ना कुछ कंसर्न्स, कुछ ना कुछ चिंताएं, प्रॉब्लम्स होती है, ठीक है। तो क्योंकि यूनाइटेड किंगडम जो है उसका आप मैप ज़रूर देख लीजिए, ठीक है। यूनाइटेड किंगडम में काफ़ी इंपॉर्टेंट ये कंट्री है और डायरेक्टली किसी कंट्री से टच नहीं करता, लेकिन सी रूट के थ्रू ये कनेक्ट करता है। यहाँ पर आपने कई बार पढ़ा होगा, ये इंग्लिश चैनल है जिसके थ्रू कनेक्ट होता है ये मेनलैंड यूरोप से। इनके अलावा नॉर्थ सी है और इसका ये शहर आपको देखेगा ग्लासगो, जिसमें ये समिट होने वाली है, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन अपने आप में यूनिक कह सकते हैं, ठीक है। तो ये आप ज़रूर मैपिंग कवर करते रहिए, मैपिंग जितनी ज़्यादा कवर करेंगे उतना ही बेनिफिट आपको होने वाला है। तो पूरी दुनिया में घूमते रहिए, एक दो एक दो कंट्री डेली करते रहिए ताकि क्लैरिफिकेशंस आए, ताकि हमारी जो है ज्योग्राफी, खासकर वर्ल्ड ज्योग्राफी जो है स्ट्रॉन्ग हो। सेकेंड आर्टिकल हम पढ़ेंगे, ये आर्टिकल है सैंक्शन ओवररीच करके, और ये आर्टिकल अगेन यूनाइटेड स्टेट्स द्वारा जो एक तरीके से सैंक्शन लगाए गए हैं किसके ऊपर, टर्की के ऊपर, उससे उसके बाद जियोपॉलिटिकली क्या चीज़ें चेंज हो सकती है उसके बारे में एनालिसिस किया गया है। तो सबसे पहले बात करेंगे रिसेंटली जो है वो यूएस ने टर्की के ऊपर जो रशिया से S four hundred missile defence system खरीदने वाला था उस चीज़ को लेकर सैंक्शन लगाए हैं, प्रतिबंध लगाए हैं। हालांकि दोनों कंट्री जो है नाटो ग्रुप के मेंबर हैं, नाटो एक इंपॉर्टेंट ग्रुप है और इसमें ये एग्रीमेंट भी है कि अगर किसी भी कंट्री पर नाटो में अटैक होता है तो वो पूरे नाटो कंट्रीज पर अटैक माना जाएगा। 2017 के अंदर यूएस में जो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप थे उन्होंने एक एक्ट पास करवाया था, countering America's adversaries through sanction act. हालांकि अभी भी वो प्रेसिडेंट हैं 20 जनवरी तक, उसके बाद जो बाइडन बन जाएंगे। तो इसके बाद उन्होंने इसको, इसका जो पर्पज़ क्या था कि कंट्री जैसे रशिया है, ईरान है या नॉर्थ कोरिया, उनको डिस्करेज करना था उनके साथ टाई अप्स को लेकर। इससे पहले टर्की के साथ उन्होंने F thirty five fighter jet का प्रोग्राम जो था उसको सस्पेंड कर दिया था। उनको ये डर था कि कहीं ना कहीं इसमें इश्यूज क्रिएट हो सकते हैं, रशियन सिस्टम को इंक्लूड किया जा सकता है। तो टर्की के जो प्रेसिडेंट हैं रेसेप तैयब एर्डोगन जो है, उन्होंने इस सैंक्शन को कहीं ना कहीं टर्की की सोवरेनिटी पर एक तरीके से अटैक उन्होंने कहा और ये कहा कि इस तरह के जो इम्प्लीमेशंस है, इम्प्लीकेशंस है, उसका उनके ऊपर नेगेटिव असर पड़ता है रिलेशन पर। भारत के कॉन्टेक्स्ट में भी ये कंसर्न है कि एस फोर हंड्रेड सिस्टम जो हम, हम भी खरीद रहे हैं रशिया से, तो ये उसके ऊपर भी असर आने वाले टाइम में हो सकता है। इनके अलावा अगर आप देखेंगे तो हमने पढ़ा कि टर्की ने कहा कि वो किसी भी हालत में बैक ऑफ नहीं करेगा और वो इस ट्रेड डील को, इस DEFENCE डील को जो वो कंटिन्यू करेगा, इसमें पीछे हटने वाला नहीं है, ठीक है। इसके अलावा यूएस इस तरह की चीज़ें क्यों कर रहा है? यूएस के अपने कंसर्न है, यूएस के अपना प्रोग्राम है, यूएस का अपना एक एजेंडा है, ठीक है। तो एफ थर्टी फाइव जो उनका एक फाइटर जेट प्लेन था उसको, उसको लेकर उन्होंने सस्पेंड करना हो या रिसेंटली जो एस फोर हंड्रेड सिस्टम है इसको लेकर चीज़ें हो, लेकिन इन सारी चीज़ों से जियोपॉलिटिकली कई सारे चेंज हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपके टर्की से रिलेशन ख़राब होते हैं तो टर्की और रशिया के रिलेशन स्ट्रॉन्ग हो गए, और हालांकि टर्की और जो रशिया के डिफरेंसेस हैं उनके अलग अलग ओपिनियन हैं, सीरिया को लेकर, ईस्टर्न यूरोप को लेकर, आर्कटिक, आर्कटिक सर्कल को लेकर, लेकिन इन सब के बावजूद एक अलग ग्रुप्स हो सकता है। इनके अलावा टर्की, चाइना, इंडिया, रशिया जो कि अलग लेवल पर जिसके साथ सैंक्शन लगा सकते हैं जिनके ऊपर, जिसमें टर्की, चाइना, इंडिया और रशिया सबके ऊपर हो सकते हैं। उन सब सिचुएशंस में जब ये होता है कि आप सबके ऊपर एलिगेशन लगाते हैं, सबके ऊपर सैंक्शन लगाने की कोशिश करते हैं, तो वो एक ग्रुप फॉर्म कर सकते हैं, ये पॉसिबिलिटी भी है। हालांकि रशिया और टर्की के बीच में सीरिया, लीबिया और रिसेंटली जो है अजरबैजान और आर्मेनिया का जो एरिया है नागोर्नो करबखा करके, यहाँ पर डिस्प्यूट्स के बावजूद दोनों के बीच में रिलेशंस का इस तरीके से बढ़ना यूएस के लिए चैलेंजिंग हो सकता है। इनके अलावा क्योंकि फ्रेंच प्रेसिडेंट जो है इमैनुअल मैक्रोन के साथ उनके रिलेशंस का लेकर हो, ईस्टर्न मेडिटेरेनियन रीजन में हाइड्रोकार्बन को लेकर हो, या अजरबैजान और आर्मेनिया में टर्की की इन्वॉल्वमेंट हो, इन सबसे एक न्यू ऑर्डर हमें देखने को मिल रहा है जियोपॉलिटिक्स में। 1990 में जब यूएसएसआर यानी सोवियत संघ या रूस का पतन हुआ था एक ग्लोबल पावर के रूप में, कॉम्पिटिटर के रूप में, उनके बाद अमेरिका एक तरीके से यूनिलेटरलिज्म या एकमात्र सुपर पावर रह गई थी। लेकिन अब जो है सिचुएशन चेंज हो रही है, मल्टीलेटरलिज्म की दुनिया है, यानी भूपक्षीय बहुत सारी कंट्रीज़ का राइज होना, ये कहीं ना कहीं लगता है कि यूएसए के लिए चैलेंज और वाशिंगटन इसको अपने आप में एक चैलेंज की तरह जो है समझता। तो ये कुछ कंसर्न्स हैं। इसके अलावा फार्मर प्रोटेस्ट का जो आर्टिकल्स है वो हम ऑलरेडी कई बार डिस्कस कर चुके हैं, तो इसमें कुछ डिफरेंट नहीं है, नया नहीं है। अगर आप इंटरेस्टेड है तो पीडीएफ में अवेलेबल करवा रहा हूँ, तो आप ज़रूर पढ़िएगा। न्यूट्रिशन को लेकर भी national nutrition mission, world food programme या भारत में जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स की सिचुएशन है उन सब के बारे में हमने एनालिसिस किया, तो इसमें कुछ सेपरेट नहीं होने वाला यहाँ पे। इसके बाद एक एडिटोरियल हम कवर करेंगे, वो एडिटोरियल है what challenges do online classes pose. देखिए ऑनलाइन क्लासेस में कई सारी चीज़ें हैं, कंसर्न्स क्या है, चैलेंजेस क्या है, उसके बारे में एनालिसिस किया गया है। तो मैं इसको आपको क्रक्स बता देता हूँ कि ऑनलाइन क्लासेस में क्या-क्या चैलेंजेस हो सकते हैं। आप लोग भी नीचे मेंशन कर सकते हैं कि आपके अकॉर्डिंग ऑनलाइन क्लासेस के क्या-क्या चैलेंजेस हैं। मैं कुछ ऐड कर रहा हूँ, कुछ आप ऐड करना और मिलके एक जो है एक बेटर इसमें डिस्कशन हो सकता है। दो पर्सनैलिटी ने डिस्कशन किया। आप सबको पता होगा कोविड नाइन्टीन के बाद स्कूल्स जो है लगभग क्लोज हैं, बंद पड़े हैं, और उस समय एक अल्टरनेट बचा ऑनलाइन एजुकेशन। लेकिन ऑनलाइन एजुकेशन में कंसर्न्स क्या है, चैलेंजेस क्या है? सबसे बड़ा चैलेंज जो है एक्सेसिबिलिटी को लेकर है। एक्सेसिबिलिटी का मतलब है लोगों के पास सोर्सेज नहीं है। फॉर एग्जांपल जो ऑनलाइन क्लासेस के लिए जो सोर्सेज चाहिए, फॉर एग्जांपल मोबाइल फ़ोन्स है, टैबलेट है, स्मार्टफोन, गैजेट्स या लैपटॉप, इस तरह की चीज़ें चाहिए, वो हर किसी के पास अवेलेबल नहीं है। तो इससे क्या होगा कि अमीर और गरीब या एक डिजिटल गैप आपको देखने को मिलेगा, यानी आ, हर किसी के पास एक्सेस नहीं होगी तो उससे प्रॉब्लम्स होने वाली है। अगर एक्सेस हर किसी के पास नहीं होगी तो ये कहीं ना कहीं एक डिस्क्रिमिनेशन होगा और ये खासकर गर्ल्स के लिए काफ़ी चैलेंजिंग हो जाता है। और कई सारी रिपोर्ट ये मानी गई कि कोविड नाइन्टीन के बाद जो स्कूल बच्चों का छूटेगा उनमें गर्ल्स की अर्ली मैरिज और अर्ली प्रेगनेंसी इस तरह की चीज़ें देखने को मिली और कहीं ना कहीं अल्टरनेटली उनकी लाइफ को एक तरीके से चैलेंजेस की तरह देखने को मिलेगा। पहला ये गैप बढ़ाएगा दोनों के बीच में, या गैप जो क्रिएट उसको कवर नहीं किया गया, ठीक है। इनके अलावा ऑनलाइन एजुकेशन में डेटा को लेकर कि हर किसी के पास पहली बात तो मोबाइल नहीं है, मोबाइल होगा तो स्मार्टफोन नहीं है और स्मार्टफोन होगा तो हर किसी के पास प्रॉपर डेटा नहीं है उसमें एक्सेस करने के लिए, राइट। थर्ड इंपॉर्टेंट है कि बच्चे अगर हद से ज़्यादा स्क्रीन पर टाइम बिताएंगे तो उसमें कंसर्न ये है कि उनके न्यूरोलॉजिकल, उनके बिहेवियरल, उनके आई साइट पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, ये इंपॉर्टेंट है। क्योंकि जितने भी डिजिटल गैजेट्स हैं वो कहीं ना कहीं अल्ट्रा वायलेट रेज आपको देखने को मिलेगा और आप भी अगर महसूस किया होगा तो कहीं ना कहीं आप उसमें जो रेज होती है वो आपके आँखों को काफ़ी बुरा असर करती है। इसके अलावा टीचर्स भी खुद कंफर्टेबल, कई टीचर्स जो उनको एक्सेस नहीं करना आता, ये रीजन्स हैं। साइबर अटैक होने की पॉसिबिलिटी रहती है, चाइल्ड पोर्नोग्राफी या एक तरीके से चाइल्ड अब्यूज, इस तरह की चीज़ें देखने को मिलती हैं। कई सारे वीडियोज़ आप यूट्यूब पर भी देखेंगे जहाँ पर आपने देखा होगा कई सारे जो लाइव क्लासेज उनके अंदर उनको हैक किया जाता है, उनके कोड्स को हैक किया जाता है, ये कंसर्न्स हैं। इनके अलावा क्योंकि इसको प्रॉपरली मॉनिटरिंग नहीं की जा रही है, ये एक रीजन है कितने टाइम स्क्रीन पर जाएंगे बच्चे। और इन सब के अलावा टीचिंग स्किल्स का, ऑनलाइन टीचिंग स्किल्स का होना, चाहे इसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर की रिक्वायरमेंट हो, जैसे ठीक है कुछ प्राइवेट स्कूल अफोर्ड कर लेंगे, लेकिन क्या गवर्नमेंट स्कूल्स इसको प्रॉपरली अफोर्ड कर पा रहे हैं, टीचिंग को क्या जो टीचर्स हैं वो कंफर्टेबल है ऑनलाइन टीचिंग को लेकर, असेसमेंट कैसे होगा बच्चों का, ये कुछ कंसर्न्स है, ठीक है। आप इसमें इंक्लूड कर सकते हैं अपनी तरफ से कि आपका क्या इसमें चीज़ें हैं, क्या इसमें चैलेंजेस आपको लगते हैं। इनके अलावा लास्ट में आर्टिकल है, ये आप अपने आप से पढ़ेंगे क्योंकि टाइम का एक इशू है, और ये आर्टिकल है कन्वर्टिंग वेस्ट टू एनर्जी करके, कि वेस्ट से एनर्जी में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। और ये कर्नाटका के स्टेट के जो चीफ मिनिस्टर है बी एस येदियुरप्पा, उनके द्वारा एक फाउंडेशन रखा गया 11.5 मेगावाट का waste to energy plant near Bidadi करके, ठीक है। तो इसके बारे में आप ज़रूर पढ़ना। ये आर्टिकल्स यहाँ पर आप चैलेंजेस क्या हैं, क्या इसमें इंसेंटिव्स हो सकते हैं, ये आर्टिकल्स आप अपने आप से पढ़ लेना, स्टडी कर लेना, ठीक है। क्वेश्चंस पर सीधा जाएंगे और क्वेश्चन जो है हमने थर्टी कर लिए थे, थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन नंबर आएंगे उस पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात की गई the terms agreement on agriculture, agreement on the application of sanitary and phytosanitary measures and peace clause appear in the news frequently in the context of the affair of, ठीक है। यानी ये terms यूज की गई है agreement on agriculture, agreement on the application of sanitary and phytosanitary measure और पीस क्लोज। इन इन terms का जो है किस ऑर्गेनाइजेशन से रिलेशन है, मैं Hindi में पढ़कर सुना देता हूँ। Agreement on application of sanitary, Hindi में भी सेम ही चीज़ लिखी है तो इसमें डिफरेंट नहीं है, वही सेम तीनों वर्ड है। इनका किस ऑर्गेनाइजेशन से रिलेशन है, चार ऑप्शन दिए गए हैं। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है, United Nation Framework Conference on Climate Change है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है या वर्ल्ड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम है। पहली बात अगर आप देखेंगे, एग्रीकल्चर एग्रीमेंट दो चीज़ों से रिलेट हो सकता है, या तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन से या फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन से, ठीक है। लेकिन उसके बाद जो यूज़ किया गया application of sanitary and physio sanitary measure, तो ये डायरेक्टली जो है एग्रीकल्चर से रिलेट नहीं होगा, तो इसमें जो राइट आंसर होगा वो होगा वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन और पीस क्लोज, क्योंकि वो डायरेक्टली लिंक है peace clause world trade organisation से। और आपने अगर रमेश सिंह पढ़ी हो इकोनॉमी में या दूसरी बुक्स पढ़ी हो तो उसके बारे में आप ज़रूर पीस क्लोज के बारे में ज़रूर पढ़ा होगा कि पीस क्लोज है क्या। जब आप डब्ल्यू टी ओ पढ़ते हैं तो उसके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ से मिल जाएगी, ठीक है। इसके बाद थर्टी टू नंबर क्वेश्चन आप यहाँ से पढ़ेंगे। यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है with reference to near field communication technology. Near field communication technology के बारे में तीन स्टेटमेंट है। पहला है it is a contactless communication technology that uses electromagnetic radio field, यानी ये कॉन्टैक्टलेस कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है जो कि इलेक्ट्रॉनिक मैग्नेटिक रेडियो फील्ड्स को यूज़ करता है। सेकंड स्टेटमेंट बोल रहा है एन एफ सी यानी नियर फील्ड कम्युनिकेशन जो है ये यूज़ कर इस तरीके से डिज़ाइन किया जा सकता है कि जो डिवाइसेज है वो उनकी डिस्टेंस वन मीटर के आसपास होनी चाहिए, ठीक है। और थर्ड है NFC can use encryption when sending sensitive information, यानी इंक्रिप्शन का ये यूज़ करता है जब ये इन्फॉर्मेशन को भेजता है। आप हिंदी में इसको यहाँ पर देख लीजिए, इंक्रिप्शन का मतलब होता है कोडीकरण यानी कोड्स, ठीक है। और इसमें अगर आप देखेंगे पहली बात सीधा हम सेकंड स्टेटमेंट पे जाएंगे, एनएफसी की एक मीटर की डिस्टेंस होनी चाहिए, इस तरह का ये इलॉजिकल सा चीज़ें हैं, तो इसमें जो है ये आंसर नहीं होगा, यानी सेकंड ऑप्शन नहीं होगा, और सेकंड नहीं होगा तो ए कट जाएगा, डी कट जाएगा, फर्स्ट राइट है और थर्ड भी राइट है, तो इसका आंसर होगा वन एंड थ्री, और वन एंड थ्री किस में है, सी में, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, ये आप लोगों के लिए मैं छोड़ के जाऊंगा। गोलन हाइट्स कई बार न्यूज़ में रहता है, किस एरिया से रिलेटेड है, Central Asia, Middle East, South East Asia, Central Africa. अब कहेंगे कि ये आप क्यों छोड़ रहे हैं, तो भाई ये मैंने कई बार पढ़ाया है, कई बार इसके बारे में डिस्कस किया है, तो इस बार क्योंकि रिवाइ रिवीजन चेक करना ज़रूरी कि आप उसको समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे, तो आपको ये बताना है किस एरिया के अंदर पड़ेगा। रुपीज़ की कन्वर्टेबिलिटी का के बारे में पूछा गया कि रुपये का कन्वर्ट कन्वर्टेबिलिटी का मतलब क्या होता है, तो ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। ऑप्शन नंबर सी जो है ये फ्रीली परमिट किया जाता है कन्वर्जेंस को कि रुपी जो है दूसरी करेंसीज और वाइस वर्साज के अंदर चेंज हो जाए। यहाँ पर आप हिंदी में देख लीजिए, रुपये की परिवर्तनीयता से क्या तात्पर्य है, रुपये को अन्य मुद्राओं में और अन्य मुद्राओं को रुपये में परिवर्तन करने की स्वतंत्र रूप से अनुज्ञा प्रदान करना या उसको परमिशन देना। इसके बाद मेडाइवल इंडियन स्टेट के और प्रेजेंट रीजन के बारे में एनालिसिस किया गया है। पहली बात यहाँ पर दिया गया चंपा, ये किससे रिलेटेड, क्या सेंट्रल इंडिया से है, तो नहीं, चंपा और चंबा जो ये हिमाचल प्रदेश में पड़ेगा, तो ए गलत हो जाएगा, ए गलत होगा ऑप्शन ए और ऑप्शन सी जो वो इसमें हो जाएंगे गलत, ठीक है। इसके बाद दुर्गारा, दुर्गारा जो है दुर्गर जिसको बोल सकते हैं, ये जम्मू में, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, तो सेकंड में ऐसे आंसर तो बी ऑटोमेटिकली आ ही जाएगा क्योंकि ए सी कट जाएगा, सेकंड सही है तो इसका मतलब ये सही है। और कुलूटवा जो है ये कुल्लू को ही बोलते हैं और ये हिमाचल प्रदेश में, मालाबार में नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा ओनली बी। तो थर्टी फाइव तक क्वेश्चन कंप्लीट। दो तीन क्वेश्चन जो पूछे उनको नीचे जरूर कमेंट करिए। थैंक यू, जय हिंद।